Dear student, welcome to Success Career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं जो भी candidate Indian Navy tradesman mates के लिए फॉर्म अप्लाई किया था आईटीआई छात्रों ने, उनका एडमिट कार्ड आ गया है। एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है और तैयारी कैसे करना है, Study Material कैसे प्राप्त करना है और आपको Mock Test कैसे लगाना है, सभी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को देखते हैं। सबसे पहले आप Mock Test लगाने के लिए क्या करेंगे वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको Success Career मोबाइल ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे आएंगे आप लोग तो देखिए Indian Navy Tradesman Mate का फुल टेस्ट सीरीज 10 मिलेगा अकॉर्डिंग टू सिलेबस। जैसे कि 100 क्वेश्चन आएंगे आपका इंटेलिजेंस और रीजनिंग से, इंग्लिश से, एप्टीट्यूड से, जनरल अवेयरनेस से, तो वहाँ से आप लोग क्वेश्चन बनेगा। कैसे ज्वाइन करना है तो आपको ज्वाइन करने के लिए आप पेड टेस्ट सीरीज में चले आएगा। यहाँ पे आएंगे ना तो आप लोगों को Indian Navy Tradesman Mates, ठीक है, फुल Mock Test Series 2024 दिखाई देगा। ठीक है, यहाँ पे व्यू डेमो कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए बेस ऑन सिलेबस है पूरी तरह से और इंक्लूडिंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया गया है। किसी तरह की और जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे टोटल आप लोग को देखेंगे हर एक टेस्ट में 100 क्वेश्चन है, 100 मार्क का 120 मिनट, बिल्कुल जैसे आप लोगों का एग्जाम होगा ना वैसे ही इसे सेट किया गया है। टोटल यहाँ पे 10 टेस्ट मिलेंगे आपको, साथ में उसका ये Pdf मिलेगा। Study Material, अगर आपके पास कोई बुक नहीं है, अगर आप चाह रहे हैं कि आपके पास बुक पूरा डिटेल बुक आ जाए, चैप्टर वाइज आप लोगों को मिल जाएगा, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ e book and previous year section में आना है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे Indian Navy Tradesman Mate e book study material, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप लोगों को कंप्लीट ई बुक यहाँ पे मिल जाएगा। Indian Navy Tradesman e book chapter wise free, इसमें 15 प्रैक्टिस सेट रहेगा विथ सॉल्यूशन, तो आप इसको भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। चलिए अब हम आप लोगों को बताते हैं कि एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले देखिए मैं एडमिट कार्ड दिखा देता हूं आप लोगों को, और आप भी अपने कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि आपका एग्जाम कब है। ठीक है, ये देखिए एडमिट कार्ड आप लोग के सामने ओपन हो जाएगा। आप लोगों के सामने मैंने एडमिट कार्ड ओपन कर लिया है। ये एडमिट कार्ड अभी तुरंत रिलीज हुआ है, आपको मैसेज भी आया होगा। सबसे पहले मैं मैसेज आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए अगर आप फॉर्म भरे होंगे ना तो आपको ऐसा मैसेज आया होगा। ये अभी आज ही मैसेज आ रहा है। देखिए ग्यारह बज के छब्बीस मिनट पे आया था और मैं रात को 12 बजे ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, यानी कि अभी एक घंटे पहले साढ़े ग्यारह बजे ये मैसेज आया था, dear applicant hall ticket for I N C E T zero one दो हज़ार तेईस is publish. ठीक है, इस लिंक पे आप लोगों को इसी से आपको डाउनलोड करना है। इसको आप लोग क्लिक करेंगे तो मिल जाएगा। तो चलिए आपको मैं एडमिट कार्ड दिखाता हूँ, फिर मैं बताऊंगा आप लोगों को कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है और कमेंट में अपना सिटी कहाँ गया हुआ है वो आपको बताना है। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिखाई देगा, यहाँ पे आपका रोल नंबर, यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ और किस पोस्ट के लिए, जैसे यहाँ पे ट्रेड्समैन मेट्स के लिए अप्लाई किया गया था वो। उसके बाद नाम, date of birth, father name, यानी कि आपका यहाँ पे पूरा डिटेल दिखाई देगा। यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको एडमिट कार्ड के लिए यहाँ पे आपको क्या करना है कि अपना फ़ोटो चिपकाना है, रंगीन फ़ोटो चिपकाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको इन्विजिलेटर सिग्नेचर चाहिए, वो एग्जाम के टाइम में होगा। यहाँ पे देखिए अब एग्जाम सिटी दिखाई दे रहा है, बनारस पड़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद सेंटर एड्रेस अभी नहीं है, सेंटर एड्रेस कब आएगा तो ये डिस्प्ले डिस्प्ले होगा बहत्तर घंटे पहले, ठीक है। इसी वेबसाइट पे आपको दोबारा एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा। अभी आप सिटी देख पाएंगे, एग्जाम सेंटर और उसका वेन्यू कहाँ पे है वो आपको बहत्तर घंटे पहले दिखाई देगा, ठीक है। बिल्कुल नेवी का है, बिल्कुल सिक्योर है। यहाँ पे परीक्षा का हस्ताक्षर हो जाएगा, सीट आइडेंटिफिकेशन नंबर आपको वहीं पे मिलेगा। कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है वो हम आप बाद में देखते हैं। सबसे पहले चलिए हम आप लोगों को बताते हैं एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। तो देखिए आपको ना सिंपली यहाँ पे टाइप करना है Success Career, ठीक है, Success Career, ठीक है। यहाँ पे Success Career dot class X dot co dot in ये ऐप का है। अगर आपका ऐप चाहे तो ऐप पर चाहे वेबसाइट पे लगा सकते हैं। Success Career ये वो सर्च करेंगे, Success Career dot co dot in, ठीक है। दो वेबसाइट है, एक Success Career dot class X dot co dot in जिसपे ऐप के सारा मटेरियल मिलेगा वेबसाइट के थ्रू और ऐप पे भी। ये आपके इसी वेबसाइट पे आ जाना है। इसमें आने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे देखिए, या तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे देखिए Indian Navy Tradesman Mates online form दो हज़ार तेईस, सॉरी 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 सॉरी। अब यहाँ पे आपको आना है ना, यहाँ पे आएंगे, देखिए यहाँ पे टी क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे आप लोगों को कहाँ चले जाना है, यहाँ एडमिट कार्ड वाले सेक्शन में चले जाना है। डायरेक्ट लिंक आपको मैं ना जो आया है मैसेज में मैं आप लोग को दिखा दूँ, वही मैं आप लोगों को डायरेक्ट दे दूंगा ना मैसेज वाला ही। इसी से के थ्रू आप लोग डायरेक्टली, ये मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। इसको ओपन कर लीजिएगा। थोड़ी वेबसाइट स्लो है क्योंकि अभी रात का समय ऐसा ही चल रहा है, कभी कभी क्या हो रहा है कि दिक्कत हो रही है। अब यहाँ पे आपको लॉगिन करना है, यानी कि रजिस्टर रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर डालिएगा और आपने जो पासवर्ड डाला था वो डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपली जे क्यू यानी कि ये कैप्चा डालना है। उसके बाद आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करेंगे ना यहाँ पे, चलिए मैं लॉगिन करके देख ले रहा हूँ, अगर साइट सही चल रहा होगा तो आगे दिखा दूंगा, अदरवाइज यहीं से बस लॉगिन कर लेंगे तो आपको एडमिट कार्ड वहाँ से दिखाई देगा। तो देखिए सिंपली ये लॉगिन हो गया। यहाँ पे आपको क्या आना है, यहाँ पे आना है, यहाँ पे डाउनलोड हॉल टिकट दिखाई देगा, यहीं पे आपको क्लिक करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेना है। याद रखिए एग्जाम सिटी अभी दिखाई दे रहा है आपको, एग्जाम सेंटर उसी दिन पता चलेगा बहत्तर घंटे पहले। एग्जाम जैसे कि अभी मैं आप लोगों को दिखा दूं, इसका जो एग्जाम डेट है ना, जो मैं आप लोगों को एडमिट कार्ड दिखाई दे रहा था यहाँ पे, ये एग्ज़ाम तीन फरवरी को पड़ा हुआ है, ठीक है। तो सिटी और डेट आपको दिखाई देगा, ये देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आइए, इसको काट दे रहा हूँ मैं। ये देखिए मॉर्निंग शिफ्ट में है तीन फरवरी 2024 को, ठीक है। टेस्ट टाइम क्या है, तो टेस्ट टाइम यहाँ आठ पैंतालीस से लेकर दस पंद्रह तक रहेगा। रिपोर्टिंग टाइम सात बजे दिया है और क्लोज गेट साढ़े सात बजे हो जाएगा, यानी कि बहुत ही अच्छा समय है। इसी समय आप लोगों को एग्ज़ाम मतलब सेंटर यहाँ पे दिखा दिया और आपका डेट और टाइम दिखाई दे रहा है, बाकी एड्रेस आपको उसी दिन पता चलेगा। कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको जाना चाहिए।
पहला यहाँ पे यह प्रवेश पत्र उम्मीदवार को उनकी परीक्षा शहर के बारे में सूचित करता है। परीक्षा केंद्र का नाम और सटीक स्थान परीक्षा शुरू होने से बहत्तर घंटे पहले पंजीकरण पोर्टल पे आपका आएगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरा, इस प्रवेश पत्र को मूल फोटो कॉपी या स्कैन की गई कॉपी नहीं, वैध फोटो आइडेंटिटी कार्ड के साथ आपको रंगीन तस्वीर के साथ आपको क्या करना है, सेंटर पे जाना है। और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेंटर पे पहले ही पहुँचना है रिपोर्टिंग टाइम से। आपका फ्रिस्किंग जोन पे आप लोगों को क्या होगा, चेक किया जाएगा, तो इसलिए आप बहुत जल्द पहुँचे। उम्मीदवार को निर्धारित समय का परीक्षा केंद्र पर रिपोर्ट करना होगा और उन्हें 45 मिनट से पहले परीक्षा हॉल छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी कि 45 मिनट के बाद ही आपको परीक्षा हॉल छोड़ने की अनुमति दी जाएगी। उम्मीदवारों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने से पहले तलाशी की प्रक्रिया गुजरना होगा। उसके बाद आपको परीक्षा केंद्र के अधिकारियों द्वारा अभ्यर्थी को एडमिट कार्ड सत्यापन किए जाने के बाद ही उन्हें परीक्षा देने की अनुमति दी जाएगी। आधार सत्यापन, बायोमेट्रिक पंजीकरण प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही अभ्यर्थी को अपनी आवंटन सीट पर बैठने की अनुमति दी जाएगी और एक सत्यापन मोहर उनका एडमिट कार्ड पर लगाया जाएगा। ठीक है, परीक्षा केंद्र पाली में परिवर्तन किए के लिए कोई भी अनुरोध किसी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा, ये भी ध्यान रखेंगे। तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके कमेंट में बताइएगा आपका एग्जाम सिटी कहाँ है। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।